जो धनुष था नहीं, जो बाण था नहीं, जो तीर था नहीं, हमने उस दिन एक त्योहार के महोत्सव के जैसा वहां पे जैसे दिवाली पे पटाखे जलाते हैं, हमने रामबाण चलाई है। उस मोबाइल में कहीं पे भी जहां हम तीर चला रहे थे मस्जिद नहीं था। अभी आप उस फोन को कोई और दिशा में दिखाना चाह रहे हो तो मस्जिद ही नहीं, कुछ और भी आप दिखा सकते हो अगर आप चाहते हो तो। देखिए मस्जिद जो ये बीचों बीच यहाँ पे मस्जिद है, ये मस्जिद को तोड़ा गया है। ये मस्जिद कहाँ है? 97, 98, 99 बालापुर में है। और पता है इस मस्जिद का क्या उम्र है? ये जो बंदा मेरे ऊपर FIR किया है, मुझे पता है ये भी इनका एक की तोता है। जिस रामनवमी श्री रामनवमी के दिन जो धनुष था नहीं, जो बाण था नहीं, जो तीर था नहीं, हमने उस दिन एक त्योहार के महोत्सव के जैसा वहां पे जैसे दिवाली पे पटाखे जलाते हैं, हमने रामबाण चलाई है। अभी कोई पटाखे जलाते हैं तो आप बोलेंगे कि आप पटाखे इसलिए जला रहे हो क्योंकि आप मस्जिद को आप कुछ करना चाहते हो। इसी प्रकार से ये तीर का भी एक नया अंदाज से एक, एक कमेंट हमारे ऊपर, एक गलत बात हमारे पे दर्ज किया गया है। हालांकि उस मोबाइल में कहीं पे भी जहां हम तीर चला रहे थे मस्जिद नहीं था। अभी आप उस फोन को कोई और दिशा में दिखाना चाह रहे हो तो मस्जिद ही नहीं, कुछ और भी आप दिखा सकते हो अगर आप चाहते हो तो। मैं एक ही बात सारे मुसलमान भाई बहनों को कह रही हूं कि ये लोग डर गए हैं। पता है क्यों डर गए हैं? जब से हमारे आपकी अदालत का शो देखा है ये लोगों ने, ये लोगों को समझ में आ गया है इनका हर काले करना में करतूतों का चिट्ठा मेरा पास है। हम उन सारे मुसलमान भाइयों के साथ हैं जिन्होंने इनका हर, हर गलती को बाहर निकालने के लिए मार भी खाए हैं, जेल के और सलाखों के पीछे भी गए थे। ऐसे कई सोशल एक्टिविस्ट है जो राइट टू इंफॉर्मेशन यानी कि सच बाहर उगालने के लिए जो काम किए थे, मस्जिदों को तोड़े जो ये लोग, ये आशुखाना को जो तोड़े ये लोग, कब्जा करे ये लोग, हराम का हर काम करे ये लोग, सहायता करे, हाथ बढ़ाए, उनका बाहर निकालने के लिए ये लोग मुसलमान तक नहीं देखते हुए इनको सलाखों के पीछे फेंक दिए ये लोग। वो आज मेरे प्रति यही काम करना चाह रहे। अरे मुसलमान भाइयों जागो जागो, ये, ये, ये कहीं मस्जिद को भी नहीं छोड़ता, ये कहीं मंदिर को भी नहीं छोड़ता ये लोग। जो सच्चाई मैं बाहर निकालने आई हूं, जिस वक्फ बोर्ड का हर सच मैं बाहर निकालूंगी, इसी का डर लग गया इन लोगों को। इनको पता है मैं मुसलमानों के साथ ठहरूंगी, इनका यह हरकत नहीं चुप बैठूंगी। अभी मैं हर सच आपके सामने लेके आऊंगी। देखिए आप, ये जो बलाला जो मलकपेट के एमएलए है, उनके छोटे भाई फैजल बिन अब्दुल बलाला, कोर्ट स्वयं दिया इन्होंने। ये देखिए चार मीनार में एक जगह ऐसी थी जो वक्फ बोर्ड की जगह थी, ये लोग हड़पे और उसके ऊपर ये लोग काम करना शुरू कर दिए और कोर्ट स्वयं ने बताया कि ये गलत काम है, ये वक्फ बोर्ड का लैंड है, आप इसके ऊपर हाथ नहीं लगा सकते। दूसरा ये देखिए, यह है कुंजे आफियत। ये कुंजे आफियत ऐसा एक जगह है जिसमें नासर अपार्टमेंट्स बना दिए गए हैं। ये शांति नगर में है, ये एक एकड़ का लैंड है। इसमें भी आरटीआई एक्टिविस्ट मोहसिन बिन हुसैन अल कासरी, आप उनसे जाके पूछिए क्या ये सही है कि ये लोग ने कब्जा किया है। और इन्हीं का आरटीआई एक्टिविस्ट मोहसिन साहब कहते हैं कि वक्फ बोर्ड का ये प्रॉपर्टी में एमआईएम के एमएलए सारे लोग चुप बैठे हुए और लोगों को हड़पने दिए हैं। ये और एक दीजिए, देखिए मस्जिद, जो ये बीचों बीच यहाँ पे मस्जिद है, ये मस्जिद को तोड़ा गया है। ये मस्जिद कहाँ है? 97, 98, 99 बालापुर में है। और पता है इस मस्जिद का क्या उम्र है? 4000 साल, चा-, 400 साल, यानी कि चार मीनार का उम्र क्या है? ये मस्जिद का वही उम्र है। और इस मस्जिद जो कुतुब शाही मस्जिद क्या कहा जाता है, इसको भी ये लोग जो बालापुर में है हड़प लिए गए और इसके ऊपर भी इन्होंने केस चलाए, लेकिन कोई फायदा नहीं रहा। ये लोग इतने बड़े बड़े अपार्टमेंट बना लिए। और एक दिखाती हूँ, देखिए अफसर खान जो एमआईएम के लीडर है, मेहराज हुसैन जाफर जो सुपरवाइज कर रहा था, यहाँ देखिए ये, ये राउंड पे देखिए, ये वही एमआईएम के लीडर्स है। ये हराम का काम कर रहे थे। ये मुसलमानों का जो ग्रेव यार्ड कहते हैं, शमशान कहते हैं, वक्फ बोर्ड के हिसाब से यहाँ पे ये लोग किसी प्रकार का अपार्टमेंट्स नहीं बनाना चाहिए, लेकिन ये बना रहे अपार्टमेंट्स, ये शेख पेट में है, ये हराम का काम है। अब ये देखिए और एक बात, 25 एकड़, अ, जारू बख्श को दिया गया था कई साल पहले। यहाँ पे भी beginning with the late Salahuddin Owaisi, Aka Salar to his kings, uh, kids Asaduddin Owaisi, Akbaruddin Owaisi, other MIM leaders, including former MLA Karwan Mohammad Muqtada Khan, Aka Afsar Khan, Mehraj Hussain Jafar, ये सभी लोग इसमें शामिल हैं जो यहाँ पर इस प्रकार के अपार्टमेंट्स बने गए थे। ये वक्फ बोर्ड का लैंड है। अभी इसके बाद और एक कारनामा मैं समझाती हूँ। Not only did MIM leader Muqtada Khan, Aka Afsar Khan grabbed Waqf board property, कितना वर्थ का था ये? हंड्रेड्स ऑफ क्रोर्स मेहदीपट्टनम में। इसके लिए जब उस्मान अली हाजरी साहब ने ठहरे, आवाज उठाए, उनको ऐसा जेल भिजा दिया गया है। अब आप बताइए, इन लोग जब खुद के कौम के मुसलमान वक्फ बोर्ड के हर प्रॉपर्टी हड़पने के लिए, हड़पते हुए लोगों को रोकने के लिए एमआईएम वालों को, एमआईएम वालों को इतना मेहनत करने के बावजूद अगर इनकी जिंदगी सलाखों के पीछे रह सकती है, तो एक हिंदू होने के नाते अगर मैं आगे बढ़ती हूं इनका सारे खुद के कौम, खुद के मजहब का हराम काम करने के लिए, ये कौन सी बड़ी बात नहीं है। ये डर्टी जो, जो, अ, सोशल मीडिया में ये लोग जिस प्रकार के डिपार्टमेंट शुरू कर कर ये लोग हर उस सच्चा इंसान के लिए जो सामने आकर इस प्रकार के काम को दिखाना चाहते हैं, उनके ऊपर ये सोशल मीडिया ऐसी चलाते हैं।
ये जो बंदा मेरे ऊपर FIR किया है, मुझे पता है ये भी इनका एक की तोता है, मुझे पता है इनका एक ऐसा बंदा है जो इनके नाचता है इनके इशारों पर, पता नहीं उसका क्या है, ये लोग डरा के करवा रहे हैं, धमकी देकर करा रहे। लेकिन असद जी, मैं आज बता रही हूं, सारे जितने वक्फ बोर्ड के प्रॉपर्टीज आपने हड़पे ना, वो और मंदिरों के जमीन भी जितने भी कब्जा हुए, मैं पूरा बाहर निकाल रही हूं। घड़ी आपका शुरू हो गया, आप जितना भड़काना चाहते हो भड़का लीजिए। उन मुसलमानों को जो ये सच्चाई समझने पर अपने आंख बंद कर कर बैठे हैं, उन लड़कियों को जिनको दुबई भेजाया गया जा रहा है लोगों से बार बार शादी करने के लिए, तो हर पसमंदा औरत समझ लीजिए, अगर हम मस्जिद के तरफ इशारा करना चाहते हैं तो हम हम रमजान के टाइम पर हजरत अली साहब का उस जुलूस में कभी नहीं ठहरते हम। ये समझिए, आपके पीछे पीछे पीठ वार करने वाले आपके खुद एमआईएम के लीडर्स हैं। जिस दिन ये सच आप जान जाएंगे, आपके आंख खोलेंगे। लेकिन आप ये सच जाने या ना जाने, लेकिन सच को बाहर निकालने के लिए मैं कतई नहीं डरूंगी। जान लो आप ये बात।